प्रश्वार्ट के एक और एपिसोड में मैं रुबीना आ गही हूं आपके लिए लेकर एक युनीक सी रेसिपी आज की रेसिपी जो हम बनाने वाले है वो मेरी एक्सपरिमेंटल रेसिपी है ऐसे तो हमने बहुत सारे ओमलेट्स खाया है वराइटी वराइटी के ओमलेट्स बनते ही है लेकिन आज जो ओमलेट्स मैं बनाने वाली हूँ वो है थोड़ा सा यूनीक थोड़ा सा हटके जो है bread crumbs omelette वैसे तो bread crumbs को हम coating के लिए इस्तमाल करते हैं कभी कबाब की coating हो गई ही कभी burger की coating हो गई ही लेकिन omelette में पहली बार इसका इस्तमाल मैं आपके सामने करने जा रही हूँ तो चलिए बताती हूँ इसके ingredients सबसे पहले oil जो के बहुत जरूरी है यह दो अंडे है जो के मैंने फैट के रखे है यह हमारे regular मसाले यह है एक प्यास चॉप की हुई bread crumbs जो हम omelette में इस्तमाल करने वाले हैं यह है हमारा coriander और यह है ginger garlic paste चलिए बनाते हैं bread crumbs omelette oil दो tablespoon oil को गरम होने देंगे तब तक हम अंडे की preparation कर लेते हैं यह हमारे अंडे अब आती है बारी हमारे मसालों की नमक, स्वाद अनुसार दाल मिर्च, 1-4 टी स्पून घरम मसाला, 1-4 टी स्पून करते अच्छे तरी किसे mix अब आती है बारी हमारे bread crumbs की साथी इसमें हमारी प्यास coriander ginger garlic paste half tablespoon करते इसे अच्छे तरी किसे mix यह हो चुका अच्छे तरी किसे mix अब दालते इसे हमारी fry pan में ठीक तरी किसे पहला लीज़े 2-3 मिनिट तक हम एक तरफ की परत पकाएंगे उसके बाद इसे पलट के जब यह golden brown हो जाएगा तब हम इसे पलट देंगे और जो उपर की परत है उसको भी 2-3 मिनिट तक हम पका लेंगे ठीके दो से 3 मिनिट हो चुके है हमारे और एक तरफ की जो साइट है नीचे की वो अल्मोस्ट पक चुकी है अब आती इसे पलटानी की बारी यह देखे खितना सुनहरा सा प्यारा सा रंग आया है पूरी की पूरी तरफ की जो एक परत है नीचे की जो थी वो पक चुकी है इसी तरीके से 2-3 मिनिट तक हम नीचे वाली परत भी पका लेंगे बस हमारा ओमलेट जो है वो रेडी हो जाएगा सर्फ करने के लिए तो 2-3 मिनिट हो गए है पूरे देखते क्या हाल है हमारे ओमलेट का यह देखे बिल्कुल सुनहरा सा कलर हो चुका है बड़ा प्यारा सा कलर आ रहा है खुश्बू भी बहुत अच्छी आ रही है अब यह हो गया है बिल्कुल तयार चलिए सर्फ करते है इंडक्शन बन तो रेडी है हमारा ब्रेट क्रम्स ओमलेट बिल्कुल ट्राय कीजेगा और मेरे वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजेगा यूट्यूब पे फेस्बुक पे वाट्सेप पे टुईटर पे और हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजेगा मैं लेत